नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, ओनलाइन शिक्षन कारियमा आप सवनु हर्दिक स्वागत छे आज हम महाकवी सुर्दाची द्वारा लिखेत काव्य साथ सुर्दाच के पद पड़ेंगे कवी परिचै महाकवी सुर्दाची का जन्म कुछ लोगों के मतानुसार डिल्ली के पास सीही नाम गाउं में हुआ था कई लोगों का मानना है कि इनका जन्म मत्वुरा के पास रुकना या रहनु काक्षेत्र में हुआ था इनका जन्माद यानि जन्म से अंद होना भी विवादास पद है वल्याबचारिया इनके गुरु थे इनकी प्रेरा से फिस्रीनाची मंदिर में कुरुष्ण के लेलाओं से सम्मंदित पदों की रचना करते थे ये कुरुष्ण के अनन्य भक्त थे सुरुष्ण के अनन्य भक्त थे स्रीकुष्ण की भक्त ही उनके मन को सांती देती थी बातसल्य एवं सुरुंगार रस्म के वणन में विवद्वितिया है प्रस्तोत पद में सुरुष्ण की अनन्य भक्ति भवना का परिचे मिलता है उनका मन सिवाय कुष्ण के कहीं और सुख नहीं पाता जिन आखों ने कमल के समान नयन वाले स्रीकुष्ण का दर्सन कर लिया हो वे और देव की आरदना कैसे कर सकती है आरद्य देव का गुंगान सुर्द ने किया है तो आई ये पढ़ते हैं सुर्दास के पद मेरो मन अनन्त कहा सुख पावे? अनन्त का अर्थ अन्यत्र सुर्दास करते हैं कि मेरा मन स्रीकुष्ण के सिवाय और कहीं सुख नहीं पाता जैसे उड़ी जहाज को पंची फीडी जहाज पर आवे जैसे जहाज का पंची जहाज से उड़कर पुनह जहाज पर ही आता है क्योंकि चारों और जल से गीरे जहाज का पंची कहीं भी जाए पर अंत में जहाज पर ही आता है उसी तरह स्री कुष्ण का आस्रे छोड़कर कवी का मन अन्यत्र कहीं नहीं जा सकता कमल नेन को छाड़ी महातम चाड़ी का अर्थे छोड़कर महातम का अर्थे महिमा कमल नेन को छाड़ी महातम और देव को ध्यावे यहाँ पर सुर्दा से कह रहे हैं कमल नेन स्रीकृष्ण की महिमा छोड़कर वहाँ अन्य किसी देवता का ध्यान कैसे कर सकता है परम गंगा को छाड़ी पियासो पियासो का अर्थे पियासा दूरमती कूप खनावे दूरमती का अर्थे मुर्क कूप का अर्थे कुवा और खनावे यानि खुदवाए परम गंगा को छाड़ी पियासो दूरमती कूप खनावे यहाँपर सुर्दाजी कह रहे हैं कि यदि कोई प्यासा व्यक्ति पवित्र गंगा का जल को छोड़ कर अपने प्यास बुजाने के लिए कुआ खुदवाए तो उसे मुर्ख ही कहा जाएगा जी ही मदुकर अमुजर से चाख्यों क्यों करेल फर भावे मदुकर का अर्थे भोरा अमुज का अर्थे कमल यहाँ पर सुर्दाजी कह रहे हैं कि जिस बौरे ने कमल के रस्त का स्वाद चक्लिया हो उसे करेल का फ़र कैसे अच्छा लगेगा सुर्दाश प्रभु काम धेनुत जी काम धेनु का अर्थे देवलोग की गार जो सब इच्छाव को पूरी करती है सुर्दाश प्रभु काम धेनुत जी छेरी कौन दुहावे छेरी का अर्थे बक्री सुर्दाश प्रभु काम धेनुत जी छेरी कौन दुहावे यहाँ पर सुर्दाजी कह रहे हैं कि मेरे प्रभु तो काम धेनु के समान है उन्हें छोड़कर बक्री को कौन दुहेगा यहाँ पर सुर्दाजी कहते हैं कि सुर्दाज के लिए सभी देवताओं में श्रीकृष्णे सर्वतम है वे गंगाजल के समान निर्मल है वे ही कमल रस्क के समान है सुर्दाज का मन रुपी भोरा उस रस को छोड़कर करिल की इच्छा क्यों करेगा कवी ने दूसरे पद में इस्तिकृष्ण के बाल रुप का वणन किया है और स्रीकृष्ण जब घुटनों के बाल पर चलते हैं तो वो कैसे लगते हैं वो हम पदों के भावड के द्वारा समझेंगे सोपीत कर नवनीत लिये नवनीत का अर्थे मक्षन कौर यानी हाथ हाथ में मक्षन लिये हुए बाल कृष्ण अत्यान सुन्द लग रहे हैं गुटू रेनी चलन वे गुटनों के बल चल रहे हैं रेनू तन मंडिक रेनू का अर्थे धूल उनके सरेट पर धूल लगी हुई है मूख ददी लेप किये ददी अनि दही उनके मूख पर मक्षन लगा हुआ है चारू कपोल लोल लोचन चारू का अर्थे सुन्दर कपोल का अर्थे गाल लोल का अर्थे चंचल लोचन का अर्थे नेत्र चारू कपोल लोल लोचन और उनके गाल सुन्दर और नेत्र चंचल है गोरोचन तिलक दिये उनके माथे पर गोरोचन का तिलक लगा हुआ है लट लट का निमन उनके सीर के दोनों और लटे जूल रही है मत मदूप गन मदूप यानि भोरा मत मदूप गन मादक मदूही पिये वे मस्त मदूप पीकर मस्त हुए बहुरों के समाल लग रही है कंठूला कंठ बच्र केहरी नक कंठूला का अर्थे चांदी की चौक्यों बद नखा और बजर बट की माला कंठूला कंठ बच्र केहरी नक राजत रुचीर हिये रुचीर का अर्थे सुन्दर गले में पहनी हुई चांदी की चौक्यों, बंद नखा और बचर बट्टू की माला रदे पर सुसोबित हो रही है धन्य सूर एको पल इही सुख कासत कल्प जिये यहाँ पर सुर्दाजी कहते हैं कि बाल कुष्ण की इस छबी को देखने का सुख एक पल के लिए भी मिल जाए तो भी जीवन धन्य हो जाए फिर सौ कल्प तक जीने का कोई अर्थ नहीं कल्प यानी चार करोड 32 लाक वर्ज की अवधी यहाँ पर सुर्दाजी ने आंगन में मक्खन का पात्र लिये घुटनों के बल चलते श्री कुष्ण की छबी देखते ही बनती है सुर्दाजी करते हैं कि उनके कोमल गाल चंचल आखे और गोरो चन के तीलक से सुसोबित उनका मस्तक कंट में जोलती कंठुला किसी माला यह सब अत्यन आकडशक है श्री कुष्ण के बाल रुप की यह छबी अत्यन दुर्द लव है यहाँ पर यह काव्य पून होता है आभार